इसने घ्रीटर चेप्टर हमारा चल रहा है और आज हमें स्टडी करेंगे करेंट जनेरेटर के बारे में सबसे पहले इसकी मिनिंग समझते हैं जनेरेटर मिन्स क्या मतलब जनेरेट करने वाला ठेकिना किसी चीज को उत्पन कर रहा है और current generator मतलब current को उत्पन किया जाएगा current को generate किया जाएगा अब current को generate करने के लिए हमारे पास दो method है एक तो है AC generator और दूसरा है DC generator AC generator यानि की alternating current generator और दूसरा है हमारा DC generator जिसकों बोलते हैं direct current generator सबसे पहले generator यह करेगा क्या ठीकि ना किस तरीके से यह current बनाता है mechanism तो अभी हम बाद में पढ़ेंगे फिलाल हम देख रहे हैं कि क्या होता है उसमें कौन सी energy किसमें convert होती है तो current generator क्या करता है mechanical energy यानि कि kinetic energy mechanical energy क्या है जिसमें कुछ work होता हो, काम हो रहा है तो उसके अंदर जो energy है उसको हम बोलेंगे mechanical energy यानि कि suppose करिए कि movement हो रहा है न कोई चल रहा है अगर हम move कर रहे हैं walking कर रहे हैं चल रहे हैं तो हमारे अंदर जो energy है जिसकी वज़े से हम चल रहे हैं उसको हम क्या बोलेंगे kinetic energy तो mechanical energy काम हो रहा है kinetic energy वो भी movement काम हो रहा है तो mechanical energy को हम kinetic energy बोल सकते हैं अब इसमें क्या होता है mechanical energy को यह generator क्या करता है उसको electrical energy में यानि कि current में इसको change कर देता है थीक है? हम जानते हैं कि energy को न तो उत्पन्य किया जा सकता है और नहीं इसको destroy किया जा सकता है केवल एक form से दूसरे form में बदलता रहता है वही energy है कभी वो heat energy हो जाएगा कभी electrical energy हो जाएगा कभी kinetic energy हो जाएगा तो change होता रहता है वो तो हम इसी चीज़ का फायदा उठाते हैं और mechanical या kinetic energy को electrical energy में change करते हैं अब change करने के लिए हमारे पास दो method है एक तो है AC generator और दूसरा है DC generator AC generator में क्या होता है कि इसमें जब इसका भी mechanism देखेंगे तो हम देखेंगे इसमें एक armature होता है armature अगर मैं आपको बताऊं जैसे हमने ले लिया इस तरीके का ठीक है यह copy ले लिया इसमें armature जो होता है पूरा एसे मूफ करता है ठीक तैक में a movement यानि कि dlatego mechanical energy यानि कि पूल को सब्सुटे है तो शहीं काम करने के लिए mechanical energy इसको Mitt करता रहता है इसमें इस तरीके से movement होगा और movement कैसे हो रहा है पूरा angle अंगल जानिवे याहां से 170 degree पर है पूराommt करके और इस तरीके से है पूरा मुवमेंट होता है ऐसे ऐसे पूरा गोल-गोल घूमता रहता है तो इसमें मुवमेंट पूरा 180 फिर 180 यानि कि 360 का पूरा इसमें मुवमेंट होता है और यहां क्या होता है कि करेंट कभी ज्यादा भी हो सकता है और करेंट कभी कम भी हो सकता है तो करेंट कभी पॉजिटीव में फ्लो होता है और कभी करेंट नेगेटीव में फ्लो होता है तो यह जो इनका फ्लो होने का है कि पॉजिटीव में फ्लो हो रहा है यह एक्षोल में अल्टरनेट फ्लो होता है यानि कि एक बार यह पॉजिटीव में फ्लो हो रहा है करेंट द ऐसे मैं आज आपको पढ़ाऊंगी अगर कल नहीं पढ़ाती हूं पड़ाती हूं तो हम इसकोसुल तैक्ड तो घृकों कहते हैं लिदेश को सबस्क्राइब प Lawrence R nailed oh वोगो सब्सक्राइबuyorum है और अगर अगरम देयर हैं और इससे को करेंट कि बात करें या करेंट का फ्लोँ जो होता है भी-वोफ और एक ही मतले जो 项नल एक ही मतलब कreated लीतना अमाऊंट करेंट फ्लोऊ हो रहा है को अमाऊंट जो होता है वह чаuter आ ढृता है यानि कि हमको मिल रहा है उतना ही करेंट आमको consistentlyder मिलता रहेगा और एक ही direction में भी वो flow होता है तो positive में फ्लो हो रहा है तो positive में ही graph उसका बनता जाएगा यानि एक ही direction में वो flow हो रहा है इसमें दोनों direction में flow हो रहा है इसमें current का amount कितना हमको current मिल रहा है वो change हो रहा है variable है कभी ज़ादा मिल रहा है कभी कम मिल रहा है इसमें amount भी क्या होता है, constant होता है, तो यहां current का amount और direction दोनों constant होते हैं, और यहां amount और direction दोनों ही इसमें change होते रहते हैं, अब हम देखते हैं alternating current generator यानि की AC generator किस तरीके से work करता है, इसका mechanism, यह है हमारा AC generator, AC generator में सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको बनाना भी चिस तरीखेसे यह लाइन डाग्राम बना आगया है वैसे ही बनाना है अब ज्स तरीखेसे हमने यहाँ पर क्या किया यह है हमने यहाँ पर Magnet लिया है आप देख रहे हैंगे डो Magnet हमने ले लिया है एक हमारा यह Magnet है जिसका हमने अब magnet में तो दो पोल होता ही है, कोई भी हम magnet लेंगे, उसमें दो पोल होता है, एक होता है N-Pol और दूसरा होता है S-Pol, हमने एक साइड में magnet का, यहां पर आपको एक पोल दिखा जा रहा है, कि यह हमने N-Pol ले लिया, और दूसरे साइड में इसका S-Pol है, जिसका हमको work काम ने लिए आ दिखाए नहीं है यहां हमने इसका घ्षळ ले लिए और इसका होगा एन पुल जिसको यहां पर टो हमने यहां पर क्या ले लिया 2 लाज हमने 4 क्या डी ले लेते हैं अगर हमको क्या बनाना है AC generator ठीक है न हम AC generator देख रहे हैं कि कैसे mechanism कैसे काम करता है और इसमें क्या-क्या parts होते हैं एक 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 parts को पहले समझेंगे उसके बाद एक किस तरीके से काम करता हो उसको देखेंगे तो first part किया देख रहे है fan magnet समझ गई आप यह थो हमने लेलिया moral जिसका एक उने नॉर्फ-abenॆ उर्प लेए लिया अर यहां मनेंend इसका इसका удоб लेलिए इस तरीके से हमने magnet को रख लिया तेक है दूसरे नमर ऑब आप देखें यहां-पर जब हमने मैगनेट को लिया है यह मैगनेट क्या करता है इसमें से रेज निकलेंगे आपको पता है इस shape के magnet को curve shape magnet को लिया जाता है ताकि यहां से हमको क्या पता है कि यहां से magnetic lines निकलेंगी और उसी principle पर ये काम करता है magnetic line किस तरीके से effect दिखाते हैं उस पर ही ये काम करता है तो हम चाहते हैं कि magnetic line जो है वो proper इस area में मिले इसलिए हम ऐसा न ले करके ऐसा लेते हैं कर्व यहां से ओके it uniqu in the matière devotee और बीच में अदर अंधर हमको को मिलता रहें ठीक ना तो जादस जादस आदस हमको यहां पर magnetic line मिले इसके लिए हम इसको fave और यहां से को देंगे मैगनेट को तो वह दोनों मैगनेट ही दोनों डिफरेंट पोल है तो वह क्या हो जाएगा अट्रेक्ट हो करके एक में चिपक जाएंगे तो इसका मतलब यह अट्रेक्ट हो रहे हैं यानि कि कुछ तो यहां पर है तो यहां से मैगनेटिक रेज यहां पर आ रहे है तो यह हमने first देख लिया magnet के बारे में second हम बात करते हैं इन दोनों magnet के बीच में हमको दिखाई तो नहीं दे रहा है लेकिन हम feel कर सकते ही कि यहाँ पर कुछ है त्योंकिन है magnetic lines है उसको use करने के लिए हम क्या करेंगे कि इन दोनों के बीच में हमने एक ले लिया armature armature जो होता है वो rectangular shape का हमने armature ले लिया है अब armature अगर आपको घर में बनाना हो suppose करो कि यह सारी चीज़ा आपको घर में इसका project तयार करना हो तो आप कैसे करोगी armature बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि इसके लिए हम सबसे पहले एक soft iron लेते हैं ठीक है एक soft iron लेकर के और उसके चारो तरफ conductor wire ऐसा wire जिसमें electric current flow हो सकता है वो conductor wire हमने यह iron ले लिया ठीक है ना soft iron ले लिया और इसके उपर हम conductor wire जो है काफी इसको आप चाहें तो ज्यादा भी कर सकते हैं कम कर सकते हैं ज्यादा करेंट अगर अगरम को बढ़ाना है तो यहां पर अब यह हमने जो बनाया यह पुरा हमारे जो रेक्टेंगुलर यह त्यार हुआ है इसी को कहते है है आर्मेचर अब इसमें हम सेंटर में हमने क्या लिया है soft iron लिया है थेक है soft iron लेते हैं soft iron इसलिए लेते हैं क्योंकि इसमें से होकर के यह एक तो यह rays को थोड़ा अट्रेक्ट करता है है soft iron है तो magnetic rays को क्या करेगा यह अपनी तरफ खीचता है ठीक है तो जादा जादा हम चाहते हैं कि magnetic rays उसमें से होकर के निकले मतलब मैंगनेटीक रेस जादा होने का मतलब नहीं है कहने का मतलब है कि मैंगनेटीक रेस एक बहुत जादा निकला और जब यह आर्मेचर मूफ करेगा ना तो एक बहुत कम निकलेगा ठीक है मतलब उसमें से पास नहीं हो पाएंगे ज्यादा तो डिफ्रेंस हमारे पास जादा रहे मैंगनेटीक रेस के एक बहुत जाद गया एक बहुत कम गया उसका डिफ्रेंस हम बना सके इसके लिए वह मैंगनेटीक रेस को अपनी तरफ अट्रेक्ट कर सके इसके लिए हम यहां पर क्या लेते हैं सौफ्ट आयरन का यूज करते हैं इसके सेंटर में यह हो गया हमारा आ कोपर से बने होते हैं कोपर या कोई दुसरा कंड़क्टर भी अपीस्तेमाल कर सकते हैं अब देखिए इतना बड़ा यह आर्मेचर है ओर मैचर यहां पर वर्ग करेगा ठीक है मैकैनिकल इसमें कैनेटिक ऐनर्जी जो हो तो हम sound representative, जो भी हम सक्रेंट का, जहां इस्तिमाल कर रहे हैं उसको हम बोलेंगे load, तो यहां से current, load तक पहुंचे कैसे, इसके लिए यहां पर बीच में यह सारा system बना होता है, क्यूँकि directly हम यहां से load में तो attach कर नहीं सकते हैं, क्याant continue यह move कर रहा है, है इसमें मोमेंट हो रहा है तो उसकी वज़े से क्या होता है अब हम डारेक्ट उसमें कर देंगे तो यह गोल-गोल घुमेंगा तो सारी चीजे जितने भी वार्स होंगे क्या हो जाएंगे सब उलज जाएंगे आपस में तो हमको एक सिस्टम से लोड तक करेंट को पहुंचा यह हो गया IS SLIP RING 2 SLIP RING तो यह सितने से लगे होते हैं और यहां से यह वायरा इसने अटेच नहीं है इसके साथ यह slip ring के साथ जूड़ा नहीं है slip ring जो है एक दम stable है लोह का दो मतलब copper का बना हुआ मुटा मुटा सा रहेगा ऐसे दो बिल्कुल इस तरीके से fix रहेगा अब यहां पर यह fix रहेगा और यहां से जो armature से जो wire आरा है ना वह wire क्या करेगा देखिए एक इसमें बता रही हूं आपको यह दोनों wire है ना आप समझेए कि यह हमारा slip ring से है और यह wire वह wire क्या करेगा देखिए move करेगा ना तो सिर्फ इसमें को touch करते हुए move करेगा ठेक है किसी प्रकास से वायर जो है वह आपस में इस तरीके से उलज नहीं रहे है कुछ भी नहीं हो रहा है यह तो stable move के वल यह कर रहा है तो इस तरीके से आई यह जो है इसमें मूफ करता रहता है अब दोनों रिंग को एक रिंग को हम S1 से रिप्रेजेंट करते हैं और दूसरे रिंग को हम S2 से रिप्रेजेंट करते हैं अब यहां से यह जो रिंग है इसने क्या connect किया इसने एक connection बनाया आर्मेचर से यह कनेक्ट हुआ ठीकिन आर्मेचर से जो इसका वायर आर्मेचर का यहां से करेंट अब यहां जो करेंट बन रहा है वह करेंट यहां से होते हुए यहां से होते हुए और यह किसको यह टच कर रहा है तो वह करेंट किसको मिल रहा है रिंग को मिल रहा है अब र जाऄ भी किन पना रखा है कार्बन कार्बन के अभी क्यों हो तो यहां से चिज हम ने कि अब यहांस लिया है और यह सारी चीज है तो फॉज चाहरू है अब अब चेज हम वाग पने बारेज करheen अब तो उन सारी चीजि़ों से बल्व से। सांड से तरहे तो यहां से रंट रहा तर्फा रहेगा से « k welcome कर्ण रहा है और यह कॉल इनको मिल रहा है. और यह काम कर रहा है जो करेंट यहां से पास हो रहा है इस तरीके से करेंट यहने कि पहले इस में आया रिंग में आया यहां से ब्रस में गया ब्रस से फिर करेंट वायर के थू कहां जाएगा लोड में जाता है जो करेंट यहां पर पास हो रहा है वो क्या है इंड्यूस्ड क के पुझ में हमने तब मात रहेarea किया कि एस तरहे उसको करने में कि ए पहुंच रहा है कि कि और र्यमारा यह जनेयर्टर है नहीं फ़र्म परिंशिपलू पर यह काम करेंगा तो इसके लिए किस प्रिंसीपल पेंशनुपल कर तो उसको मोलते ही EMI यानि कि electromagnetic induction जिसके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं तो electromagnetic induction में आपने क्या देखा था कि जो magnet होता है या तो यह stable रहे और magnet move करें या फिर यह बीच का यह चीज जो है यह move करें और magnet stable हो अगर continue moment होता रहता है तो यहां करेंट originate होता है जिसको हम बोलते हैं induced current ठीक है यह हमने पढ़ा था electromagnetic effect में अब यहां पर क्या होगा कि रेज यह continuous निकल रहे हैं ठीक है और यह हमने जो आर्मेचर लिया है PQRS यह आर्मेचर हमने लिया है तो इस आर्मेचर में यह क्या होगा क्या कर रहा थार्मेचर इसमें rotation हो रहा थीक है भूम्मेंट हो रहा इस तरीके से यह और यह मूँव कैसे करेंगा यहां पर लगा हुआ है की handle लगाया हमने थे कूले करके और इस निए सलता है जनेरेतर चानल इसमें डाला हुआ है और हमने इस handle को क्या किया, ऐसे ऐसे करके इसको हमने एक बार move कर दिया, फिर generator fuel को use करके और ये continue move होता रहेगा, तो fuel से ये move हो रहा है और इसके moment से electric current induced current originate हो रहा है, अब ये जब move होगा, जब ये move करेगा तो किस तरीके से देखे, ऐसे ऐसे move करेगा और बहुत fast, तेजी से जब तक generator चलता रहेगा, हमको जब तक current की ज़रू हता है, तब तक इसमे moment चलता रहता है, और moment किस के दोरा चल रहा है, फियूल के दोरा चल रहा है, जो generator में हम डीजल डालते हैं, अब इस तरीके से इसमें moment हो रहा है, ठीक है न, अब यहाँ से जो raise निकल रहे हैं, ये raise इसमें से होकर के निकलेंगे ठीक है आप देखिए अब यह ऐसे हो रहा है तो इस आर्मेचर से होकर के रेज निकलेगा और जब यह रेज आर्मेचर के अंदर जाते हैं और तो इसमें क्या होता है कि इन रेज में हमेसा चेंजे जाता रहता है जब रेज में चेंजे जाता र किसे तरीके से होता है तो क्या होता है इस मेंसे ज्यादा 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 रेजास मे लृडश इसमें से बहुत ज्यादा यहां से पास हुए फिर हमने ऐसे किया तो यहां पर अब रेज की संख्या जो है वह 10 हो गई तो करेंट कभी जादा बन रहा है कभी कम अब जादा कब बनेगा और कम कब बनेगा जब डिफरेंस मैग्जिमम हो अब देखें इन दोनों का अगर हम जब डिफरेंस देख रहे है तो कितनाम को मिल रहा है 10 इन दोनों का डिफरेंस हम देख रहे हैं तो कितनाम को मिल रहा है 6 डिफरेंस जादा होगा अगर यानि कि एक बार बहुत जादा इसमें रेज जादा जाए यह जरूरी नहीं है रेज का डिफरेंस जादा हो यह जरूरी है अगर रेज का डिफरे से हैंपर कम हुआ तो करींट यहां पर कम फ्रोंगा तो में कुछ ज्याDAS कम अमांट इसका चैंज होता और यह बार बार मूल कर रहा है कभी iq इसके यह 2 पॉइंट है एक यह है और एक ही तो इस में दो सरफ यह से एक तो PQ है और दुसरा Rsh है यह PQ है और यह Rs से अब देखिए इसमें यह चेंज हो रहा है ठीक ना अपना यह दोनों एंगल हो रहा है इस वजह से करेंट भी कभी positive में होता है फिर कभी negative में होता है इस तरीके से positive negative में current इसकी वजह से है कभी ये वाला surface आएगा कभी ये वाला surface आएगा और current किधर flow हो तो यहां पर आध्यून में और हम अगर हम धीप में जाते हैं तो यहां पर पूरा यह क्लियर कर पूरा रोटेशन कंप्लीट कर रहा है और वैल्यू करेंट के कभी ज्यादा भी मिल सकती हो और कभी कम भी मिल सकती है तो यह रहा हमारा AC generator आज हमने study किया AC generator के बारे में अब हमारा next topic DC generator और उसके बाद ऐसी operator में जो current हमको मिलता है उस current में क्या different होता है एसी के द्वारा हम current ले रहे हैं उसको कहा कहीं ऊसकर कर सकते हैं या हम किसको ज्यादा prefer करते है और बारे में हम इस्टरडी करेंगे झालाँ रारे में आड़के बारे में अड़ करेंगे प्रहा ज़के बारे में आप झालाँ आपारे में आधी हम श्याओंगे